नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्णमूर्ति आप सभी का स्वागत करता हूं LearningMirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कैसे आप इक्विटी और करेंसी F&O activate कर सकते हो HDFC Securities में। मुझे क्वेरी आया है सर कमोडिटी कैसे एक्टिवेट करते हैं, इसके रिगार्डिंग वीडियो बनाए। तो ये वीडियो जो है उसके रिगार्डिंग है। वीडियो अच्छा लगे कृपया लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। मैंने जो है इक्विटी और करेंसी वाले में बताया हुआ है कि आप बैंक स्टेटमेंट कैसे डाउनलोड कर सकते हो। वहां से अगर आपको डाउनलोड करना नहीं आता बैंक स्टेटमेंट तो वहां से जाके देख ले। सिक्स मंथ का बैंक स्टेटमेंट आप डाउनलोड कर ले। इसके बाद जो है HDFC Sec dot com आप ओपन कर लें। ओपन करने के बाद यहाँ पे देखें प्रोडक्ट ऑप्शन दिख रहा है, इस पे आना है। डेरिवेटिव ऑप्शन दिख रहा है, इस पे आना है। यहाँ पे देखो डेरिवेटिव कमोडिटी डेरिवेटिव है, इस पे आप क्लिक कर दो। यहाँ पे देखो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है यहाँ पे आपको दिख रहा है। यहाँ पे क्लिकिंग here पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे ये आपका नेक्स्ट पेज ओपन होगा। मैंने ब्रोकरेज प्लान जो लिया हुआ है, डिस्काउंट ब्रोकरेज प्लान एचडीएफसी का, उसका वीडियो मैंने लास्ट वाला बनाया हुआ है, जाके आप वहां से देख सकते हो। आपको F&O कमोडिटी जो भी आप करते हो वो ट्वेंटी रुपीज पर ऑर्डर हो जाएगा, इररिस्पेक्टिव ऑफ the lot. तो पहले मेरा ब्रोकरेज हंड्रेड रुपीज पर लॉट का था, अब मैं कितना भी लॉट ट्रेड करूँ सिंगल ऑर्डर में ट्वेंटी रुपीज लगने वाला है। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे देख लो सब कुछ है। यहाँ पे आप टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ सकते हो। यहाँ पे एक्सेप्ट टर्म्स एंड कंडीशन पे क्लिक करो और यहाँ पे प्रोसीड के ऑप्शन पे आप क्लिक करो। जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे ये पूछेगा login ID, password, D T, M M, Y Y, Y Y format में डेट ऑफ बर्थ पुट कर देना और यहाँ पे लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। दोस्तों जैसे ही आप लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपसे पूछेगा only one category can be selected from the given category. आप क्या हो वो सेलेक्ट कर लेना। फार्मर हो नहीं, फॉरेन पार्टिसिपेंट्स हो नहीं, domestic financial investor institutional investors हो नहीं, वैल्यू चेन पार्टिसिपेंट्स हो नहीं, प्रॉपर्टी ट्रेडर हो नहीं। यहाँ पे अदर्स ही रहने दें। यहाँ पे commodity that you would like to trade in जो भी है यहाँ पे सब कर दें आप। Gold, copper, crude oil, CPO जो भी है यहाँ पे सब रहेगा आपका। डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड, यहाँ पे आपका इनकम रेंज कितना है वो सेलेक्ट कर लेना। जो भी इनकम रेंज होगा यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेना। डॉक्यूमेंट्स टाइप में यहाँ पे आपको जो भी है आप चूज कर सकते हो। यहाँ पे जो भी डॉक्यूमेंट्स है ये हैं आपके पास, तो अपलोड कर दो, एक्टिवेट हो जाएगा। मेरे पास बैंक स्टेटमेंट है सिक्स मंथ का, मैं यहाँ पे क्लिक कर दे रहा हूँ। चूज फाइल पे क्लिक करो। जहां भी आपका फाइल लोकेशन है वो जो है आप चूज कर लेना। डॉक्यूमेंट अपलोडेड सक्सेसफुली, यहाँ पे आप ओके कर दो। यहाँ पे have GST registration detail नहीं है, अगर आपके पास जीएसटी डिटेल है तो आप पुट कर दें, नहीं है तो छोड़ दें, यहाँ पे नो पे कर दें। Nominee same as HDFC securities account, yes पे आप क्लिक कर दें और यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे आप क्लिक कर दें। जैसे ही क्लिक करेंगे your request for commodity privilege has been received successfully and same will be proceed in the next forty eight working hours. आपको टू वर्किंग डेज के अंदर जो है ये प्रोसेस जो है एक्टिवेट आपका हो जाएगा। ओके पे क्लिक कर दें, आपको जो है फिर से ये पेज आ जाएगा। आपको वेट करना है टू वर्किंग डेज का। जैसे आपका एक्टिवेट होगा यहाँ पे देख लो आपको मेल आएगा एचडीएफसी की तरफ से, डियर जो भी नाम है आपका, अकाउंट ट्रेडिंग अकाउंट नंबर ये रहा आपका। We reference your online request of activation of equity derivative privilege, we would like to inform you that the said request has been accepted and the privilege has been enabled. ऐसा आपको मेल आएगा कम्युनिटी के रिगार्डिंग, तो समझ लेना आपका एक्टिवेट हो गया है। उसके बाद आपको एक और काम करना होगा, क्योंकि यहाँ पे ब्रोकरेज कंफर्मेशन लेना जरूरी होता है। ये जो मेल आईडी है आपका कस्टमर care at the rate of H D F C sec dot com, इस पे आपको मेल करना है। आपको क्या मेल करना है regarding F and O brokerage plan for ID, जो भी आपका आईडी होगा वो लिख देना। I have already activated 299 plan, please confirm the brokerage plan of F and O activated और not, because I have received only delivery brokerage activation mail. इसका मतलब क्या हुआ, मेरे पास पहले F&O एक्टिवेट नहीं था, तो जो अभी आपका एक्टिवेट होगा उसके बाद जो है आप मैंने प्लान पहले ले लिया था, तो आपको एक बार कंफर्म कर लो कि ये आपका एक्टिवेट हुआ है या नहीं हुआ है। अगर नहीं हुआ होगा तो आपको एक्स्ट्रा, बहुत एक्स्ट्रा पैसा पे करना पड़ सकता है पर लॉट में, तो पहले कंफर्मेशन ले लेना सपोर्ट टीम से। अगर वो बोले आपका ब्रोकरेज प्लान एक्टिवेट हो गया तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, आप, आप डिस्काउंट ब्रोकरेज में जो ट्रेड कर सकते हो। ऐसे आप जो है HDFC Securities में कमोडिटी प्रिविलेज जो है Trading जो है एक्टिवेट कर सकते हो। दो दिन का वेट करें, एक्टिवेट हो जाएगा। दोस्तों मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Trading और डीमैट अकाउंट लिंक जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाकर आप ओपन कर सकते हो। कुछ भी सहायता होता है, मैं नाइट को एट पी एम लाइव आता हूँ, वहां पर पूछ लेना। सारे social media site, Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, जहां भी आपको LearningMirror देखिए ज्वाइन कर लो। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।